हेलो प्रेंड, आज मैं 32 इंच चेस्ट के ब्लाउज में डिजाइन बनाऊंगे यहाँ पे मैंने ब्लाउज और अस्तर का कपड़ा टपल पोल्ड पे कट करके ले लिया है बहुती सुन्दर सा डिजाइन है, बहुती आसान है, इसे कोई भी आसानी से बना सकता है इसकी जो तयार लंबाई है, वो 13 इंच है, 1 इंच प्लस करके 14 इंच लिया है इसका सुल्डर 5 इंच लिया है, आर्म होल भी इसका 5 इंच लिया है और इसका जो चेस्ट है, वो तयार 8 इंच है, यहाँ पे 1.5 इंच प्लस करके लिया है कमर इसका तयार 6 इंच है यहाँ पे 2 इंच प्लस करके लिया है सोल्डर के शाइड से उपन गला 2 इंच लिया है गले की लंबाई 10 इंच लिया है मैंने और नीचे से गले की चौड़ाई सवा 2 इंच लिया है मैंने और यहाँ पे मैंने गोल गले का सेप दे दिया है इस तरीके से देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पे सेप दिया है और अभी हम गले के साइड में यहाँ पे डेड़ हिंज पे निशान लगा करके ले लेंगे देड़ इंज पे हमें जगा जगा इस तरीके से मार्ग कर लेना है ताकि हमारा जो सेप है वो अच्छे से एक बराबर आए थोड़ी थोड़ी दूर पे हमें इस तरीके से देड़ इंज पे निशान लगा करके ले लेंगे पूरे गले के इधर देखिए इस तरीके से मैंने मार्क कर लिया है टे देडिन्च पे और अभी हम यहाँ पर इसे सेव दे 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 inge इस तरीके से मिलाते हुए जो हमने निशान लगाया है उसको मिलाते हुए इस तरीके से हम सेव दे देंगे यह मैंने सेब दे दिया है और अभी हम इसे कट कर लेंगे गला हम अपने हिसाब से छोटा या बड़ा कर सकते हैं उसकी लंबाई गले की और चोडाई आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं तो इस तरीके से यहाँ पे मैंने कट कर लिया है अभी ये हम गला वाला जो हिश्चा है, आगे वाला पार्ट, इसको भी हम कट कर लेंगे, देखें, इसको हम हटा देंगे, और ये हम आपके लिए अपने पट्टी लेंगे, तो इस तरीके से हम पेपर लेंगे, मैंने यहाँ पे न्यूस पेपर लिया है, और इस तरीके से ए धरूधर ना हो उसी सेप में हमें पेपर कट करके लेना है तो यहां पर हम अच्छे से एक पराबर रख करके यहां पर निशान लगाएंगे और एकदम इसी सेप में हम पेपर के पट्टी कट करके ले लेंगे यहां पर तो इस तरीके से दिखे चॉक से निशान लगा देंग इस तरीके से यहाँ पर मैं निशान लगा लूँगी, अच्छे से एक बराबर, और इसे तरीके से दूसरे साइड में भी हम निशान लगा लेंगे, पट्टी के दूसरे साइड में भी इस तरीके से निशान लगा करके ले लेना है, हमें अच्छे से एक बराबर रहना चाहि तो आप खोल करके पुरी पट्टी भी निशान लगा करके ले सकते हैं तो यह देखिए मैंने निशान लगा करके ले लिया है और अभी हम इसको कट करेंगे तो हम यहाँ पे आधा इंच एक्ष्रा लेते हुए कट करेंगे आधा इंच हमें एक्ष्रा चाहिए क्योंकि हम यह साइड में हमें उतना ही रखना है खाली जो हमाँ पर हम डिजाइन बना करके अटेज करेंगे तो उसके लिए हम आधाइन चिक्ष्रा रखेंगे पाद में अगर थोड़ा वह जादा रहेगा तो हम उसको चार्ट करके ले लेंगे तो यह देखिए इस तरीकी जो मैंने पट् पट्टी निकाल करके हो गई है और डिजाइन बनाने के लिए मैंने यहां पर देड़ हिंच और पट्टी कट करके लिए कि चोड़ाई मैंने डेड़ हिंच लिए हैं आप कम जादा थोड़ा बहुत कर सकते हैं और अभी हम ब्लाउज और अस्तर का कपड़ा लेंगे और इ सिलाई लगाते हुए हम इस तरीके से ब्लाउज के कपड़े में अटेच कर लेंगे यह मैंने सिलाई लगा करके ले लिया है और अभी यहां पर जो एक्षा कपड़ा है गले के इधर पर इसको मैं कट कर लूँगी यह मैंने कट कर लिया है और अभी हम यहां पर थोड़ी थोड़ी दूर पर कट लगा देंगे और इस तरीके से हम इसको पलट करके यहां पर एक सिलाई लगाएंगे अस्तर के ऊपर अस्तर का जो कपड़ा है उसके ऊपर corner पे हमें सिलाई लगाना है Blairus के कपड़े पे सिलाई नहीं आनी चाहिए इससे जो हमारा सिलाई है वो अच्छे से बैठ जाएगा और अभी हमिसे पलिट करके गले पे ऊपर से एक सिलाई हम लगा करके ले लेंगे अच्छे से एक पराबर करते जाएंगे और फिनेशिंग के साथ में यहाँ पर हम सिलाई लगा करके ले लेंगे यह मैंने सिलाई लगा करके ले लिया है और अभी हम इसे पलट करके यहाँ से सिलाई लगाते हुए पूरे अस्तर को ब्लाउज में अटेश कर लेंगे अच्छे से हाथ से एक परावर करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे इसी तरीके से हम पूरे अस्तर को अटेज कर लेंगे अच्छे से यह मैंने सिलाई लगा करके ले लिया और अभी यहाँ पर जो एक्षा कपड़ा है इसको मैं कट कर लूँगे दूसरे साइड में भी जो एक्षा कपड़ा है इसको भी कट कर लूँगे यह मैंने कट करके ले लिया है और अभी हम नाट बनाएंगे तो यहाँ पर जो हमने पट्टी कट करके लिए थी उसको इस तरीके से शीधी सिलाई लगा करके हम ले लेंगे फोल्ड करके तिवनी सिलाई लगा करके ले ली है इसको हम पलट करके शीधा कर लेंगे बहुत ज़्यादा पतला नाट नहीं है तो यह आसानी से पलट जाता है पड़ी वाली सुई धागे से हम इसको इस तरीके से आसानी से पलट करके शीधा कर लेंगे अच्छे से इस तरीके से हम सोई को बाहर निकाल करके ले लेंगे और यहां से मैं कट कर लूँगे और इसको हम अच्छे से निकाल करके सीधा कर लेंगे यह मैंने सीधा करके अभी ले लिया है इसको अच्छे से हाथ से थोड़ा सा प्रेस करते हुए सीधा कर लेंगे और अभी हम इस पट्टी के बराबर इसको चवड़ाई में कट कर लेंगे इस तरीके से नाप लेंगे हम और जितनी शोड़ी हमारी पट्टी है उसी के हिसाब से हम इसको कट करके ले लेंगे इस तरीके से ऐसी तरीके से हम सारा कट करके ले लेंगे उसके बाद हम डिजाइन बनाएंगे ते देखे, मैंने इस तरीके से सारा कट करके ले लिया है और अभी हम पेपर के उपर इसको इस तरीके से सिलाई लगाते हुए अटेस करेंगे जो हमने पैन से निशान बनाया था, उसके उपर मैं अटेस करूँगी एक्षरा जो मार्जन लिया था, उसको छोड़ते हुए, जो हमने पैन से निशान लगाया है उसी के उपर हमें अटेस करना है, अच्छे से थोड़ी थोड़ी दूरी पे एक बराबर रखते जाना है और सिलाई लगा करके अटेस कर लेंगे इस तरीके से एक बराबर रखते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे सेप में, जिस सेप में हमने निशान बनाया है, उसी सेप में हम इसको अटेस करेंगे तो जो हमारा सेप है, वो बहुत अच्छे से आएगा इसी तरीके से हम पूरे गले में इसको अटेस करेंगे जो हमने पट्टी तयार की है, पेपर की उसमें इस तरीके से पूरी पट्टी में हम अटेस कर लेंगे तो देखे, मैंने इस तरीके से पूरा लगा लिया है और अभी हम दूसरे साइड से भी सिलाई लगा करके ले लेंगे उसे भी हम अच्छे से हाथ से एक पराबर करते जाएंगे सीधा करते हुए सिलाई लगा लेंगे अच्छे से एक पराबर करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे इसी तरीके से पूरे जो पट्टी पे हमने रगाया है नौट को उसके उपर सिलाई लगा करके हमें ले लेना है यह देखें मैंने पूरे पट्टी पे नौट को अटेस कर लिया है और अभी हम ब्लाउस का कपडा लेंगे और इसको इस तरीके से एक बराबर लखेंगे जो हमने निशान लगाया था पेन का उसी के उपर हम हमारा फिटींग का माप था तो इसको एक बराबर उसके उपर रखते हुए हम पीन लगा करके ले लेंगे तीन से जार जगा अच्छे से पीन लगा लेंगे एक पराबर रख करके उसके बाद हम सिलाई लगा करके इसको अटेस कर लेंगे देखें मैंने पीन लगा करके ले लिये हैं और अच्छे से एक पराबर रखते हुए हम शिलाई लगा करके इसको अटेस कर लेंगे अच्छे से फिनेशिंग के साथ में हम सिलाई लगाएंगे यहाँ पे देखें अच्छे से घुमाते हुए एक पराबर करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे इसी तरीके से हम पूरे गले में इसको अटेज कर लेंगे पिन को मैं जगा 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 पर जो लगाए थी उसको निकालते जाओंगे शिलाई लगाते हुए और इसी तरीके से पूरा हमें अटेज करके ले लेना है पाई पीन बनाएंगे यहां पर मैंने पाइपीन बनाने के लिए एक इंच औरी पट्टी लिए है, क्रॉस पट्टी, जो हम पाइपीन बनाते हैं, वही पट्टी मैंने यहां पर कट करके लिए है, क्रॉस पट्टी, और उसको हम अच्छे से यहां पर अटेश करेंगे, सिलाई लगाते हुए, और अभी हम पलट करके उसको अच्छे से अंदर के साइड में फोल्ड करते हुए अच्छे से फिनिशिंग के साथ में यहाँ पे हम पाइपीन बना लेंगे अच्छे से दो बार फोल्ड करते हुए पाइपीन बना करके ले लेना है पूरे गले में हमें पाइपीन बना करके ले लेना है यह मैंने पाइपीन बना करके ले लिए हम देख सकते हैं कितना सुन्दर पाइपीन बना है यहाँ पर जो एक्ष्रा है उसको मैं cut कर दूँगे और अभी हमेहाँ पर tux लगा लेंगे दूसरे साइड में भी लगा लूँगे tux लगा करके ले लिया है मैंने और अब हम कमर पर पट्टी लगाएंगे तो मैंने यहाँ पर आस्तर का जो बटा हुआ कपड़ा था उसको इस तरीके से cut कर लूँगे और इसको join करके ले लूँगे क्योंकि यह छोटा है और इसको हम इस तरीके से यहाँ पर रखते हुए attach कर लेंगे कमर पे सिधा सिधा रखते हुए सीथी सिलाई लगा करके ले लेंगे और अभी हम इसको पलट करके यहाँ पे अस्तर के उपर वाली भाग पे हम एक सिलाई लगा करके ले लेंगे और अभी हम पट्टी का जो दूसरा हिस्सा है उसको पोल्ड करके थोड़ा सा सिलाई लगा लेंगे और अभी हम यहाँ पे लेस लगाएंगे इस तरीके से यहाँ पे हम सीधी सिलाई लगाते हुए अच्छे से सेप में लेस को अटेस करेंगे अच्छे से सेप में घुमाते हुए आप यहाँ पे कपड़े की भी पट्टी बना करके लगा सकते हैं लेस की जगह पे और नहीं तो आप अगर रोज पहनने के लिए बना रहे हैं तो आप कपड़े की पट्टी का लगा सकते हैं नहीं तो ऐसे भी रख सकते हैं तो इस तरीके से हम लेस को लगा लेंगे और यहां से घुमा करके हम लेस के दूसरे साइड में भी सिलाई लगा करके ले लेंगे शरीके से सीधी सिलाई लगाते हुए कमर के उपर भी हम लेस को लगा लेंगे यहां से हम कट कर लेंगे लेस को और लेस के दूसरे साइड में भी एक सिलाई हम लगा करके ले लेंगे यह देखिए मैंने लेस को लगा लिया है और अभी हम यहां पर जो कागज हमने लगाया है डिजाइन बनाने के लिए इसे हमें सब निकाल करके ले लेना है यह देखिए इसको आराम से हम अच्छे से निकाल करके ले लेंगे सब जब अच्छे से फिनिशिंग के शाथ में हमें हमें कावज हटा लेना है निकाल करके तब देख सकते हैं गला हमारा बन करके एकदम तो कुलिते रहे हैं कितना आसान है है कोई भी बना सकता है किसी भी साइज के m bow में इससे बना सकते हैं डिजाइन को इस तरीके से बहुत ही सुंदर लगेगा और चाहिए तो आप इसस तरीके से रख सकते हैं और नहीं तर आप पैश वग living नीचे नजा सकते है यहाँ पे देखिए आप पैस लगाना चाहे तो पैस लगा सकते हैं नहीं तो नॉर्मल आप ऐसे भी रख सकते हैं आपको लेस लगाना है तो लेस लगाए नहीं तो आप कपड़े की पट्टी भी बना करके यहाँ पे लगा सकते हैं तो देखिए बलाउस हमारा बन करके र लगे तो लाइक कर देना, कमेंट करके बताना